साथियों नमस्कार, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत हार्दिक स्वागत है। तो आज का हमारा प्रैक्टिस सेट कला से संबंधित रहने वाला है, जो TGT, PGT, DSSB और NVS आदि सभी परीक्षाओं के लिए उपयोगी सिद्ध होने वाला है। तो सबसे पहले जिस साथी ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब न किया हो सब्सक्राइब कर ले और वीडियो को लाइक अवश्य कर दे। तो साथियों, जैसा कि आप सभी को पता है कि हमारे द्वारा क्वेश्चन वही पुटअप किए जाते हैं जिनकी परीक्षा में बहुत ज़्यादा संभावना रहती है। चलिए दोस्तों, जैसा कि दिखाई पड़ रहा है, पहला क्वेश्चन दिया गया है, डॉक्टर मोतीचंद के अनुसार प्रमुख राजधानी शैलियाँ कितनी हैं? ऑप्शन दिए गए हैं तीन, दो, चार, छः। तो इसका राइट उत्तर कौन हो जाएगा? ऑप्शन नंबर एक यानी तीन। चलिए अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन दिया गया है, प्रगतिवादी समूह का कौन चित्रकार पेरिस में बस गया? ऑप्शन दिया है आरा, रजा, गायतोंडे और सुजा। तो इसका राइट उत्तर ऑप्शन नंबर टू हो जाएगा यानी रजा। चलिए अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, बीकानेर शैली का अंतिम चित्रकार था। तो ऑप्शन दिया है हसन, रजा, नूरुद्दीन, शाह मोहम्मद, दुबे। दुबे यहाँ पे लूफे होना चाहिए, लूफे, दुबे की जगह लूफे होना चाहिए। तो इसका राइट उत्तर भी यही हो जाएगा लूफे, यानी क्वेश्चन तीन का राइट उत्तर चार सही हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, सौंदर्य क्या है? ऑप्शन दिए गए हैं कलाकृति, जीवन का आनंद, रस निष्पत्ति, अभिव्यक्ति। तो इसका राइट उत्तर कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर तीन यानी रस निष्पत्ति जो है सौंदर्य है। चलिए अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, साहबदीन की शैली का चित्रकार है। ऑप्शन बीकानेर, जयपुर, मेवाड़, किशनगढ़। तो इसका राइट उत्तर ऑप्शन तीन हो जाएगा मेवाड़, यानी साहबदीन मेवाड़ शैली के चित्रकार हैं। अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन दिया गया है, एम एफ हुसैन ने हाल ही में सौ करोड़ रुपए का सौदा किया है, किससे किया है यही बताना है। ऑप्शन स्वरूप श्रीवास्तव, स्वरूप संपत, अनिल अंबानी, स्वरूप कृष्ण। तो इसका राइट उत्तर हो जाएगा स्वरूप श्रीवास्तव।
चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन दिया गया है, मृगनयनी का महल कहाँ स्थित है? ऑप्शन है कोटा, ग्वालियर, धार, हैदराबाद। तो इसका राइट उत्तर कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन टू, ग्वालियर, यानी मृगनयनी का जो महल है ग्वालियर में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, तीव्र प्रकाश को क्या कहा जाता है? ऑप्शन शेड, मध्य प्रकाश, हाईलाइट, टिंट। तो इसका राइट उत्तर ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा, यानी तीव्र प्रकाश को क्या कहा जाता है? हाईलाइट। अगला क्वेश्चन है, झाला जी की हवेली में किस शैली के उत्कृष्ट भित्ति चित्रों के उदाहरण देखने को मिलते हैं? ऑप्शन बीकानेर शैली, कोटा शैली, मेवाड़ शैली, जयपुरी शैली। तो इसका राइट उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, कोटा शैली। अगला क्वेश्चन दिया गया है, कला का वह कौन सा तत्व है जिससे किसी चित्र में धरातल के गुण की अनुभूति होती है? ऑप्शन दिए गए हैं रूप, पोत, रेखा, रंग। तो इसका राइट उत्तर कौन सा हो जाएगा? इसका राइट उत्तर ऑप्शन नंबर टू यानी पोत हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दिया गया है, सलों द रिफ्यूजेंस क्या था? ऑप्शन दिए गए हैं चित्र, कला प्रदर्शनी, म्यूजियम, राजनैतिक संस्था। तो इसका राइट उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, कला प्रदर्शनी। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन दिया गया है, निम्न में से किस चित्रकार ने अलवर शैली में कार्य नहीं किया? ऑप्शन दिए गए हैं त्रिलोक राम, यहाँ त्रिलोक राम हो जाएगा, ये गलत है यहाँ पे, त्रिलोक राम। ऑप्शन दूसरा है बुधराम, जमुनादास, शिव कुमार। तो इसका राइट उत्तर हो जाएगा पहला, त्रिलोक राम। अगला क्वेश्चन दिया गया है, 1890 ग्रुप कहाँ गठित हुआ था? मुंबई, कोलकाता, बड़ौदा, पटना। तो इसका राइट उत्तर हो जाएगा ऑप्शन तीन यानी बड़ौदा। 1890 ग्रुप बड़ौदा में गठित हुआ था। चलिए अगला क्वेश्चन है, अंजलि इला मेनन इनमें से किससे संबंधित है? ऑप्शन चित्रकला, छापाकला, व्यंग्य चित्र, नृत्य कला। तो इसका राइट उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, चित्रकला। अंजलि इला मेनन किससे संबंधित है? चित्रकला से। चलिए अगला क्वेश्चन दिया गया है, निम्नलिखित में से कौन सा लिथोग्राफिक पोस्टर के लिए विख्यात है? ऑप्शन दिए गए हैं Jules Chart, Pierre Auguste Renoir, option तीन दिया गया है एडगर डेगा, ऑप्शन चार दिया एडगर वान एडवर्ड माने। तो इसका राइट उत्तर कौन सा हो जाएगा? इसका राइट उत्तर ऑप्शन नंबर पहला यानी जूल चार्ट हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दिया गया है, चट्टान काटकर बनाया गया द्रौपदी रथ कहाँ है? ऑप्शन महाबलीपुरम, एलोरा, पुरी, हम्पी। तो इसका राइट उत्तर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, यानी चट्टान काटकर बनाया गया द्रौपदी रथ मंदिर कहाँ है? महाबलीपुरम में है। यह सबसे छोटा मंदिर भी है। अगला क्वेश्चन है, 1610 से 1620 ईस्वी के मध्य गोलकुंडा में कौन सी सचित्र पोथी चित्रित की गई है? ऑप्शन दिए गए हैं नुजूम उलूम, दीवान हाफिज, तारीफ़ ए हुसैन शाही, रज़मनामा। तो इसका राइट उत्तर कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर टू, यानी दीवान ए हाफिज हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, महात्मा गांधी की माँ का नाम क्या था? ऑप्शन दिए गए हैं पुतलीबाई, जोधाबाई, अवंतीबाई, जानकीबाई। तो ये तो आप सभी को पता ही होगा। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? ऑप्शन पहला बिल्कुल राइट है, पुतलीबाई। चलिए अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन दिया गया है, भारत कला भवन के संस्थापक निर्देशक कौन थे? ऑप्शन दिए गए राय कृष्ण दास, शिव राममूर्ति, वासुदेव शरण अग्रवाल, मदन मोहन मालवीय। तो इसका राइट उत्तर कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर एक, यानी राय कृष्ण दास। अगला क्वेश्चन जो कि आज की प्रश्नोत्तरी का अंतिम प्रश्न है, दिया गया है रसभाव को शास्त्र का रूप दिया था। ऑप्शन दिए गए हैं पंडित यशोधर ने, ये भरत, ये भरत मुनि होगा, भरत मुनि, भरत मुनि। अगला ऑप्शन है बाणभट्ट ने, केशवदास ने। तो इसका जो है उत्तर आप सभी को कमेंट बॉक्स में लिखकर भेजना है। तो आज का हमारा प्रैक्टिस सेट यहीं पर समाप्त होता है। तो दोस्तों लगातार आप सभी का इसी तरह अगर साथ मिलता रहा तो हमारे द्वारा प्रश्नोत्तरी इसी प्रकार की जारी करते रहेंगे। तो आगे चल के दोस्तों हमारे द्वारा ये 20 प्रश्नों के स्थान पर 50 प्रश्नों का सेट जो है उपलब्ध कराया जाएगा। इसके लिए आप सभी का सपोर्ट हमें मिलना चाहिए। चलिए दोस्तों यहीं पर वीडियो समाप्त करते हैं, फिर मिलते हैं। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।